नमस्कार दोस्तों, बेस्ट स्टूडेंट पॉइंट में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को बताया था, ये एडमिट कार्ड है जो 25 तारीख रात को ही जारी कर दिया था। हालांकि साइट में थोड़ी अभी प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन फिर भी दोस्तों कुछ जैसे ये एडमिट कार्ड जारी किए थे उसके बाद मैंने तुरंत आप सभी को सूचित किया था। तो कुछ लोगों ने कमेंट किया, कुछ स्टूडेंट्स ने कमेंट कर ये पूछा है कि हम पासवर्ड भूल गए हैं तो हम किस प्रकार अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करें। तो आपको सिंपल तरीके से बताया दोस्तों, आप अपने नाम और जन्मतिथि से भी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इससे आपको पासवर्ड भी मिल जाएगा और इससे आपकी एप्लीकेशन आईडी भी मिल सकती है। तो पूरी जानकारी हम आपको विस्तार से बताएंगे। और यदि आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों बीएसटीसी की हर महत्वपूर्ण जानकारी और ध्यान रखना इस चैनल से केवल और केवल ऑफिशियली न्यूज़ मिलती है और आपको भी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही विश्वास करने के लिए कहा जाता है। जैसे ही बीएसटीसी की संपूर्ण जानकारी, जैसे कॉलेज अलॉटमेंट कैसे होता है, फीस कैसे भरते हैं, यहाँ तक कि दोस्तों जब न, दूर कॉलेज मिलती है तो नज़दीक कॉलेज कैसे प्राप्त करते हैं, सारे जो भी प्रॉब्लम आती हैं बीएसटीसी के अंदर आपको विस्तार से स्टेप बाय स्टेप और समय समय पर अवगत कराते रहेंगे। तो चलिए जान लेते हैं कि हम एडमिट कार्ड है जो नाम और डेट ऑफ बर्थ से कैसे डाउनलोड करें। दोस्तों ये है आपकी official website P R E D L E D dot com और इस पर आपको क्लिक करने के बाद नीचे जाना है कैंडिडेट कॉर्नर में। और मैंने आपको पहले भी सूचित किया था कि जब भी आपको न्यू इन्फॉर्मेशन आएगी वो केवल और केवल इसी बॉक्स में आएगी फॉर कैंडिडेट्स। इसमें आपको यहाँ पर प्रिंट एडमिट कार्ड पर क्लिक करना है, ठीक है। प्रिंट एडमिट कार्ड पर जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास थोड़ा सर्वर, दोस्तों सर्वर अभी डाउन चल रहा है, लेकिन एक बार एक दो बार आप प्रैक्टिस करोगे तो आपकी जो साइट है वो ज़रूर ओपन होगी, ध्यान रखना। इसके लिए फिर आपको दोस्तों ये जी जैसे आप लोगों को एप्लीकेशन आईडी आप भूल चुके हो, यानी कि आपके पास एप्लीकेशन आईडी नहीं है और फिर भी आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको इस फॉरगेट एप्लीकेशन आईडी पर क्लिक करना है। इस पर आपको क्लिक करने के बाद आप अपनी एप्लीकेशन आईडी है जो अपने मोबाइल नंबर पर प्राप्त कर लोगे, यानी कि आपको नाम अपना नाम भरना है, उसके बाद आपको मदर्स नेम भरना है, उसके बाद आपका अपना जो आपने फॉर्म में मोबाइल नंबर है एंटर किया वो भरना है, और इसके बाद यहाँ पर आपको आपकी जन्मतिथि भरनी है। इसके बाद सबमिट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप fill the form and submit to get your application ID, इससे आप अपनी एप्लीकेशन आईडी प्राप्त कर लेंगे आराम से, निश्चित रहिए। इससे आप एप्लीकेशन आईडी प्राप्त कर लेंगे। और इसके बाद दोस्तों आपको कर, कर देना है क्लोज। अब आप कुछ लोगों का कमेंट ये भी है, सर हम पासवर्ड भूल गए, अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें। तो फिर से वही तरीका, आपको फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करना है। इसके लिए आपकी जो एप्लीकेशन आईडी आपने प्राप्त की उस पर, और इसके बाद मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है, और इस पर आपको आपके जो पासवर्ड है बाद दोस्तों आपको इसको क्लोज कर आपके दोनों फॉर्म भरने के बाद लॉगिन कर देना है। आपका एडमिट कार्ड आपके हाथ में होगा। धन्यवाद।